आप सभी को मेरा प्रणाम। तो यहाँ पर मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ कार्तिक मास की कथाओं में श्या ब्या की कथा या कहानी, जिसे दीपावली के अवसर पर सुना जाता है और कार्तिक मास में भी सुना जाता है। तो कार्तिक मास तो चल ही रहा होता है, दिवाली के दिन मेनली सुना जाता है और बाकी दिन भी जब भी पूजा पाठ की जाती है तो इस कथा को सुना जाता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण कथा है ये कार्तिक मास की श्या ब्या की कथा। इससे पहले हमने साबा दीपावली की कथा देखी है और भी बहुत सारी कथाएं कहानियाँ देखी हैं और डेली हम कार्तिक मास से रिलेट स्वरचित गीत भी लाते हैं आप सभी के लिए। अगर आपने नहीं सुना है, नहीं देखा है तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट से चेकआउट कर सकते हैं उन गीतों को, और या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स की लिंक में लिंक मिल जाएगी, वहाँ पर भी चेकआउट कर सकते हैं। तो हम डेली उत्सव से रिलेट कोई ना कोई गीत हमारे द्वारा स्वरचित या पारंपरिक गीत हम लाते रहते हैं, तो आप ज़रूर से देखिए हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे कार्तिक मास की कथाओं में श्या ब्या की कथा। तो स्टार्ट करेंगे इस कथा को। एक सेठ के सात बहू और एक बेटी थी। दिवाली पर सातों बहू बेटी माटी लेने गई तो भौजाई तो सोच को चली गई। ननद से कह गई कि मोटी खोद कर ढकोली भर लीजो। नंद माटी खोदने लगी तो साऊ बाऊ के बच्चे कट गए। अब ननद ने माटी खोद वो बंद कर दियो। सातों बहू शौच से आई तो ननद बोली, मैं तो माटी नहीं खोदूं, मुँह पे तो साऊ ब्याऊ के बच्चे कट गए। बड़ी बहू बोली, तुम तो माटी खोदो और कह दीजो यह अजार बाजार यानी दोष बड़ी भौजाई को लगे। ननद माटी खोदती गई और कहती जाए कि यह अजार बाजार बड़ी भौजाई को लगे। जो बड़ी बहू पेट से थी, अब दिवाली आई तो लड़का हुआ और गोवर्धन को मर गयो। अब तो दिवाली को जने और गोवर्धन को मर जाए, यानी हर दीपावली को उसके बच्चा होता और गोवर्धन के दिन वो मर जाता, क्योंकि उसे सावण का श्राप लगा था। अब कुवार के महीने में एक डोकरी आई। बड़ी बहू ने पैर लगे। डोकरी बोली, सीरी रही हो सब होती रही हो। बहू बोली, मुझे तो सावण का श्राप लगा है, जो मैं तो दिवाली को जनूं और गोवर्धन को वह मर जाए। डोकरी बोली, दिवाली के दिन घर को खूब सजाना, ढकोली भर के पुआ बनाना, कोरे कोरे मटका पानी के भरना, रात को सावण माता आएगी उसके पैर पकड़ लेना। बहू ने ऐसा ही किया। रात को सावण माता आई, बहू ने पैर पकड़ लिए। सावण माता बोली, पापन छोड़ मेरे पैर को। कत्ल करने वाली पापन बहू बोली, कतन करने वाली तो बहू बोली, माता मुझे माफ़ कर दे। बहू विनती करने पर भी माता ने क्या करा, उसे माफ़ कर दिया। बहू को सपूती कर दीन, पहलो कान मस्को तो एक बच्चा हो गयो।
ये कोई चाहे तो दूसरा, दूसरा चाहे तीसरा, यानी एक बच्चे को जब वो कान मसती तो दूसरा हो जाता, दूसरे के करती तो तीसरा हो जाता, क्योंकि बच्चों को भैया चाहिए था। तो यहाँ पर तीसरे को चाहे तो चौथा, चौथा का ही चाहे पांचवा, पांचवा का ही चाहे सात, छठवा, सातवां वाक्य तो हो तो गए। घर औरतें सब स्याऊ ब्याऊ पूजने लगी। तो बोली कि सत रोहिणी आएगी, वा से पहले ही कहानी सुन लो। बड़ी बहू आई, सातों छोरा ने को, जो उसके छोरा थे, सातों छोरान को ओढ़ा पैरा के लाई। सब औरतें बोली इतने दिन से इनको कहाँ छुपा रखा था, क्योंकि पहले तो उसके बच्चे नहीं था और किसी को पता भी नहीं था। जब वो आई कथा सुनने तो सबने बोला कि इतने दिन से इन बच्चों को कहाँ पर छुपा रखा था, सो आज ले आके लेके आई। बहू बोली मुझे तो सब सावण माता ने दिए हैं। तो जैसा सावण माता ने बहू को सौभाग्य दिया वैसा सभी को दें, सभी को उनकी इच्छाएं पूरी करें। तो ये थी श्या ब्या की कहानी। इसी तरह हम कार्तिक मास की कथाओं में और भी इम्पोर्टेंट जो कथाएं सुनी जाती हैं कार्तिक मास में वो भी देखेंगे। तो इसी तरह जुड़े रहे हमारे चैनल के साथ। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद।